पहला कुरिन्थियों तेरह अध्याय चार से छह पद। प्रेम धीरजवंत है और कृपाल है। प्रेम डाह नहीं करता, प्रेम अपनी बड़ाई नहीं करता और फूलता नहीं। वह अनरीति नहीं चलता, वह अपनी बड़ाई नहीं चाहता, झुंझलाता नहीं, बुरा नहीं मानता, कुकर्म से आनंदित नहीं होता, परंतु सत्य से आनंदित होता है। किसी भी बात का बुरा ना मानना अर्थात हृदय में किसी भी प्रकार की बुराई का ना होना है। कुकर्म से आनंदित ना होने का मतलब है शर्मनाक और अपमानजनक कार्य, व्यवहार और आचरण से आनंदित ना होना और ना ही उनमें शामिल होना है। प्रभु में कुकर्म साधारण प्रकरण में कुकर्म से अलग है। बहुत से पापों में, खास तौर पर शरीर के पापों में, जब हृदय की बुराई किसी रूप में प्रकट होती है, यह पाप है और यह कुकर्म है। सत्य में आनंदित होना, इसका मतलब क्या है? सबसे पहले है सुसमाचार के साथ आनंदित होना, दूसरा है सत्य के साथ आनंदित होना, अर्थात जो कुछ सत्य का है सब बातों में आनंदित होना। तीसरा, सत्य में आनंदित होने का मतलब है परमेश्वर के वचन पर विश्वास करना और उसके अभ्यास करने की कोशिश करना। मुझे आशा है कि वे आंसू सत्य में आनंदित होते हुए जो आप बहाएंगे वो सुंदर रत्न बनेंगे जो स्वर्ग में आपके घरों को सजाएंगे।
Dear brothers,
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और तमाम टीवी दर्शकों,
this
आत्मिक प्रेम श्रृंखला के ऊपर यह सोलहवां सत्र है। हर दिन एक खुशी का जीवन जीने के लिए बहुत से लोग अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं। कुछ लोग बहुत परिश्रम से काम करते हैं कि उनके पास कोई आर्थिक कमी ना हो और साथ ही एक सहज जीवन जी सकें।
some work ability enjoy an
और कुछ लोग बहुत सा समय और बहुत सा प्रयास लगा देते हैं अधिक ज्ञान और विख्याति को प्राप्त करने के लिए,
some others invest a more knowledge since they believe that they
क्योंकि वो ऐसा विश्वास करते हैं कि इन चीज़ों के द्वारा उन्हें आनंद मिलेगा। इसीलिए वो परिश्रम करते हैं उन चीज़ों के लिए जिन्हें वो बहुमूल्य समझते हैं।
you have accepted the Lord and children.
आपने प्रभु को ग्रहण किया है और परमेश्वर की संतान के रूप में फिर से जन्म पाया है, तो फिर आप अपनी खुशी के लिए किन बातों की खोज करते हैं?
What for your own happiness?
यदि आपके पास सच्चा विश्वास हो तो आप आत्मिक प्रेम की चाहत सबसे अधिक रखेंगे।
Love. The song
श्रेष्ठ गीत आठ अध्याय सात पद कहता है, पानी की बाढ़ से भी प्रेम नहीं बुझ सकता और ना महानदों में डूब सकता है।
not quench overflow it. If a man
यदि कोई अपने घर की सारी संपत्ति प्रेम की संतति दे दे तो भी वह अत्यंत तुच्छ ठहरेगी।
love despised.
You cannot buy
आप आत्मिक प्रेम को किसी भी प्रकार के आदर, अधिकार या पैसों से नहीं खरीद सकते।
wealth, fame, or worldly authority
संपत्ति, विख्याति या संसारिक अधिकार जिसे यह संसार बहुमूल्य समझता है, वो एक ही दिन में खत्म हो सकते हैं।
here even even if one can enjoy them
चाहे अपने पूरे जीवन भर अगर कोई उसका आनंद ले भी, तो भी उसके जीवन इस धरती पर खत्म होने के बाद उनका कोई इस्तेमाल नहीं होगा।
Spiritual love
लेकिन वो आत्मिक प्रेम जिसे आप अपने हृदय में जोत लेते हैं, वो ना तो छीना जा सकता है, ना कोई उसको नाश कर सकता है।
even
चाहे कोई अपने पूरे जीवन भर की संपत्ति के बदले आपसे आत्मिक प्रेम मांगे, तो भी यह इतना बहुमूल्य है जिसे आप उसके बदले नहीं दे सकते।
for his it is you cannot that's because
वो इसीलिए क्योंकि आत्मिक प्रेम अनंत जीवन है, संपत्ति, अधिकार और महिमा है। इसका मतलब यह है कि यह इस धरती के जीवन को भी खुशनुमा और बहुतायत का बना देता है।
it also makes I hope you will understand the value
मुझे आशा है कि आप इस प्रेम के मूल्य को समझेंगे और साथ ही अधिक लालसा के साथ इस संदेश को सुनेंगे।
message. I urge you here in
साथ ही मैं आपसे विनती करता हूँ कि जो कुछ इस संदेश में आप सुने उसका अभ्यास करें, ताकि आत्मिक प्रेम कहलाने वाले इस खजाने को आप प्राप्त करें। मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप विजय से भी बढ़कर बने और नए यरूशलेम में जाएं।
go into dear brother
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, पिछले सत्र में मैंने आपको बताया था कि प्रेम बुरा नहीं मानता।
the last love does not wrong suffered. To the extent
जिस सीमा तक आप आत्मिक प्रेम को अपने हृदय में जोत लेते हैं, आप किसी की भी बुराई नहीं सोचते।
you don't think you don't want
आप नहीं चाहते कि दूसरों के साथ कुछ गलत हो, ना आप दोष लगाते हैं ना निंदा करते हैं।
furthermore those who have
इससे भी बढ़कर जिन्होंने पूरी तरह से आत्मिक प्रेम को जोत लिया है, उनके पास कोई भी ऐसा विचार नहीं होगा जो परमेश्वर की इच्छा अनुसार उचित ना हो, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है और उसकी सारी इच्छाएं भली है।
God is love
जो कुछ भी परमेश्वर की इच्छा के अनुसार नहीं है वो पाप है। इसीलिए आप आत्मिक प्रेम को केवल तभी पा सकते हैं जब आप पूरी तरह से सभी प्रकार की बुराई को दूर करें।
therefore
तो फिर परमेश्वर के हृदय के सदृश आप बनेंगे, जो अपने आप में प्रेम है और केवल भले विचार आपके पास होंगे। आज के पाठ में भी लिखा है कि प्रेम कुकर्म से आनंदित नहीं होता।
Scripture also says unrighteousness. Well,
हालांकि यह वचन आपके साथ पारिवारिक हो सकते हैं, लेकिन आप योग्य होने चाहिए कि उन वचनों के भेदों को आप जान सकें।
but discern you think
आपको ऐसा लगता है कि आप उनके बारे में जानते हैं, लेकिन जब मैं आपसे प्रश्न पूछूं तो हो सकता है कि आप मेरे प्रश्न का उत्तर ना दे सकूं।
able to answer not
कुकर्म से आनंदित ना होना और बुरा ना मानना,
and not keeping account of wrongs the one has suffered are similar.
ये दोनों समान हैं, लेकिन इनमें जो अंतर है वो यह है कि बुरा ना मानना उसका मतलब है हृदय में किसी भी प्रकार की बुराई का ना होना।
The difference is not keeping an account of the wrongs, not having Not rejoicing not being with shameful
और कुकर्म से आनंदित ना होना, उसका मतलब है शर्मनाक और अपमानजनक व्यवहार, आचरण और कार्यों से प्रसन्न ना होना और ना ही उनमें शामिल होना।
action or
इन दोनों में जो अंतर है, इसकी बेहतर समझ के लिए एक उदाहरण मैं आपको देता हूँ।
Let me give better understanding. Let's say you are jealous of who is well.
मान लीजिए आपका एक दोस्त है जो अमीर है और आप उसे जलन रखते हैं।
Dislike him because always
आप उसे पसंद नहीं करते क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि वो हमेशा अपनी अमीरी की शेखियाँ मारता है और आप ऐसा भी सोचते हैं कि वो तो बहुत अमीर है लेकिन मैं तो नहीं हूँ, काश उसका दिवालिया निकल जाता।
he always
यह है बुरी चीज़ों के बारे में सोचना।
this is evil things.
लेकिन मान लीजिए एक दिन किसी ने उसको लूट दिया और उसकी कंपनी का दिवालिया निकल गया।
Somebody company went back
आप में से कुछ लोगों ने इसका अनुभव किया है, यहाँ तक कि इस कलीसिया में भी आपने किया है या नहीं?
experienced haven't you?
और उस वक्त यदि आप इस बात में आनंद करें यह सोचते हुए कि वह तो शेखियाँ मारता था अपनी अमेरिका, इसलिए उसके साथ अच्छा हुआ।
This is
यह है कुकर्म में आनंदित होना या कुकर्म से प्रसन्न होना। इससे भी बढ़कर अगर आप इस तरह के काम में शामिल होते हैं तो यह है सक्रियता से कुकर्म के साथ आनंदित होना।
furthermore, if you participate let's delve
आइए कुकर्म के बारे में और भी गहराई से मैं आपको बताता हूँ।
first
सबसे पहले सामान्य प्रकरण में कुकर्म, जिसे संसारिक लोग भी कुकर्म समझते हैं।
unrighteousness.
उदाहरण के लिए एक व्यक्ति अपने पैसे या अपने लाभ से खुश हो सकता है जिसे उसने अनुचित तरीके से कमाया है।
It's not
यह कुछ ऐसा नहीं जिसे उसने पसीना बहाकर परिश्रम से कमाया हो, वरन धोखेबाजी से या डरा धमकाकर दूसरों से उसने लिया है।
also one may break the regulations or laws of the country.
और साथ ही एक व्यक्ति अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए देश के नियम कानूनों को तोड़ देता है।
People whatever they can,
अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए जो कुछ हो सकता है लोग वही करते हैं।
you know,
उसके बावजूद भी वो ये कहते हैं कि वे इसे अपने देश के लिए कर रहे हैं।
they say for their own country.
लेवी व्यवस्था उन्नीस अध्याय पैंतीस पद में लिखा है, तुम न्याय में और परिमाण में और तोल में और नाप में कुटिलता ना करना।
You shall wrong in judgment, measurement, or do no wrong in judgment, in measurement.
न्याय में, परिमाण में, तौल में, नाप में कुटिलता ना करना। उदाहरण के लिए मान लीजिए कोई जज रिश्वत लेकर गलत फैसला सुनाता है, वो अपने अधिकार का इस्तेमाल करके कानून का उल्लंघन करता है और अधर्म का पैसा कमाता है।
The judge gives an unrighteous. He violates authority.
इस प्रकार से वो निर्दोष को अपराधी ठहरा सकता है और सजा सुना सकता है।
Has sentence.
एक जज को सबसे अधिक ईमानदार होना पड़ता है, लेकिन यह व्यक्ति
A judge has acts
वो इस तरह के कुकर्म का कार्य करता है क्योंकि वह पैसे की खोज में रहता है।
because he in the later part measurement of weight.
और इस आयत के दूसरे हिस्से में लिखा है, और परिमाण में और तोल में।
उदाहरण के लिए, जब कोई व्यक्ति कुछ बेचता है तो वह तोल में धोखा दे सकता है।
When someone sells he may cheap and low quality
वो सस्ती या खराब क्वालिटी की चीज़ आपको दे सकता है अधर्म का फायदा या लाभ कमाने के लिए।
benefit. He knows what cheats others
वो जानता है कि सही क्या है, लेकिन वो दूसरों को धोखा देता है क्योंकि वो कुकर्म के पैसे में आनंद करता है। जब मैं हाई स्कूल का विद्यार्थी था, उस समय मैं डोंगडेमुन बाजार चला जाता था अपने चचेरे भाई और अपने जीजा की मदद करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर वो दुकान चलाते थे, एक सजावट की दुकान चलाते थे।
When I was I they were running stores or so
मैं उनकी मदद करने के लिए वहाँ चला जाता था,
usually vacation.
आमतौर पर गर्मियों की छुट्टियों के दौरान।
By then, I was wondering if there were don't sell their without cheating on everyone
और मेरे लिए विडंबना की बात यह थी कि क्या वहाँ कोई ऐसा है जो बिना धोखेबाजी से अपनी चीज़ों को बेचता हो? हर कोई ऐसा लगता था कि अपने ग्राहकों को धोखा दे रहा है।
Let's say they measure fabric.
मान लीजिए उन्होंने कपड़ा नापा,
Say they have to sell two, uh, two, two meter long fabric.
मान लीजिए उन्हें दो मीटर का लंबा कपड़ा नापना है या बेचना है, तो वे ऐसे दिखाते थे जैसे मानो वो सही से उसे नाप रहे हो।
They make they make a gesture as if they are measuring it correctly.
इस तरह से
They more than
ऐसा लगता था कि जितना मांगा है उससे भी वो ज़्यादा दे रहे हैं अपने ग्राहक को।
so so
वो इस तरह की चालबाजी करते थे
they they use this kind of trick. So they make they got more.
और ग्राहक को ऐसा लगता था कि उन्हें ज़्यादा मिला है,
Anyway, the customer gets
और अगर घर पर वो ग्राहक उसको नापे तो उसे पता चल जाएगा कि उसने धोखा खाया है।
measures it at all. But but the people fabric
लेकिन वे लोग जो कपड़ा बेचते थे उन्हें यह पता रहता था कि ग्राहक को अपनी ड्रेस बनाने के लिए जितना कपड़ा चाहिए वो पर्याप्त है, और वो ये भी जानते हैं कि वो ग्राहक शिकायत नहीं करेगा, इसलिए वो ऐसा करते हैं, वो अपने ग्राहकों को धोखा देते हैं।
that what they sold is customer wants. The customer why they do so? Well, what about a rice store?
आइए हम चावल की दुकान के बारे में बात करते हैं।
When I lived in,
जब मैं कुमोदोंग में रहता था,
I was
मेरे पूरे परिवार के लिए एक कमरे का छोटा सा घर हमने किराए पर लिया हुआ था, और उस बिल्डिंग का मालिक चावल की दुकान चलाता था।
one room house, and uh, running a rice store. He was running a soft goods store.
उसकी परचून की दुकान थी।
He had
उसके पास बहुत सारे ग्राहक रहते थे।
customer
ग्राहकों को उसकी दुकान बहुत पसंद थी।
There was a reason.
उसका एक कारण था, और वो कारण यह था कि एक महिला ने उसकी दुकान से कुछ खरीदा था, और जब उसने तोला उसको तो उसने पाया कि वो कम नहीं था वरन ज्यादा था।
Some, and she found that's how he got
इस वजह से बहुत से ग्राहक उसके पास आते थे।
दूसरे दुकानदार ग्राहकों को धोखा दे रहे थे।
The measurement from what the customer
जितना ग्राहक मांगते थे वो तोल बिल्कुल अलग होता था उससे, और होता यह था कि वे अपने तराजू में कुछ गड़बड़ी कर देते थे और अपने ग्राहकों को इस तरह से धोखा देते थे।
So you know, modify they cheated their customers like that. But the landlord didn't cheat his
लेकिन हमारी बिल्डिंग का मालिक वो अपने ग्राहकों को धोखा नहीं देता था।
they had many rather successful.
इस वजह से स्वाभाविक रूप से उसके पास बहुत से ग्राहक थे और एक सफल व्यापार वो कर रहा था। बहुत से लोग दूसरों को धोखा देते हैं क्योंकि वे कुकर्म के पैसे में आनंद करते हैं।
Because they
क्या आपके पास इस तरह का हृदय है? मान लीजिए
let's say something happened.
मान लीजिए कुछ इस तरह से हुआ।
So please,
कृपया आप अपने हृदय को इस बात से जांचें, चाहे किसी भी प्रकार का व्यापार आपका क्यों ना हो।
you
मान लीजिए आप एक जनसेवक हैं और आपको पता चला कि आपका एक करीबी दोस्त गैर कानूनी तरीके से बहुत सा पैसा कमा रहा है किसी व्यापार में। यदि वो पकड़ा जाता है तो कड़ी सजा उसे मिलेगी।
but
और आपका यह दोस्त एक बड़ी धनराशि आपको देता है और आपको कहता है कि आप चुपचाप रहें इस बारे में।
he will give you
वो कहता है कि बाद में और भी बड़ी धनराशि वो आपको देगा।
now.
और अब
What would you do?
क्या करेंगे आप? एक और स्थिति की कल्पना कीजिए।
One day,
एक दिन आपने अपने बैंक अकाउंट को चेक किया।
and you have more thought you should
जितना आपने सोचा था आपके बैंक अकाउंट में उससे कहीं बढ़कर पैसा है, और आपको पता चला कि टैक्स में जो पैसा कटना था वो नहीं कटा है।
know
इस तरह के मामले में आप क्या करेंगे?
in this case, how would you react? Would you reach?
क्या आप आनंदित होंगे कि बहुत अच्छी बात है ये तो?
If you are
यदि आप परमेश्वर की संतान हैं जो वास्तविकता में परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, तो फिर कुकर्म के कमाए हुए पैसे में आप आनंदित नहीं होंगे, चाहे वो छोटी सी ही बात क्यों ना हो।
in very small.
दूसरा इतिहास उन्नीस अध्याय सात पद कहता है, अब यहोवा का भय तुम में बना रहे, चौकसी से काम करना, क्योंकि हमारे परमेश्वर यहोवा में कुछ कुटिलता नहीं है, और ना वह किसी का पक्ष करता और ना घूस लेता है।
Now, be upon you. Careful what our God no part in unrighteousness or of a bribe. God is righteous.
परमेश्वर धर्मी है, उसमें किसी भी प्रकार की कुटिलता नहीं है।
He has no unrighteousness. Cover eyes of people.
हम लोगों की आँखें ढक सकते हैं, लेकिन परमेश्वर को धोखा नहीं दे सकते।
Even just with the fear we have to walk with honor.
इसीलिए कम से कम परमेश्वर के भय से हमें सही मार्ग पर चलना है, ईमानदारी के साथ। वो जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं, जो परमेश्वर से प्रेम पाते हैं, वो किसी का नुकसान नहीं करेंगे, ना ही गैर कानूनी तरीके से अपने लाभ की बात खोजेंगे।
Those who love God are loved by God, never harm benefit. But nowadays,
लेकिन आजकल के दिनों में कहाँ आपको ऐसे लोग मिलेंगे?
we once I was,
एक बार जब मैं सेमिनरी स्कूल में था, मैं अपने सहपाठियों से बात किया करता था।
you know, If I if I can find someone truly
मैं कहता था कि यदि मुझे कोई ऐसा मिले जो वास्तविकता में ईमानदार हो परमेश्वर के लिए, जो परमेश्वर से प्रेम करता हो और अपने परिवार में भी जो ईमानदार हो, तो उसे मैं अपना दोस्त बनाऊंगा, यहाँ तक कि अपना जीवन भी मैं उसके लिए दे दूंगा।
loves God, honest in his family as well, I will make him my friend, even by offering
ऐसा दोस्त ढूंढने की मैं लालसा रखता था, लेकिन मुझे कोई भी नहीं मिला।
I've to find but I haven't found any. While I was
जब मैं सेमिनरी स्कूल में था, जब मैं सेवक बना, जब मैं मसीही समुदाय में किसी प्रकार की भूमिका अदा करता था, मुझे कभी भी कोई नहीं मिला, यहाँ तक कि विदेशों में भी नहीं।
while I was ministering, while I was playing role, I haven't found any. In overseas, but there are some in this church.
लेकिन इस कलीसिया में कुछ है, ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ निश्चित रूप से हैं।
Not many, but there are surely some. I cannot but harbor
इसीलिए कुछ और नहीं वरन मैं उन्हें अपने हृदय में रखता हूँ और उनके लिए प्रार्थना करता हूँ। पवित्र आत्मा कार्य करता है, उनके बारे में हमेशा मुझे याद दिलाता है।
Holy Spirit works. Reminds
वो कभी भी किसी का नुकसान नहीं करेंगे और ना ही गैर कानूनी तरीके से अपना लाभ खोजेंगे।
they will never harm anyone or seek their own benefit.
वे जो कुकर्म से आनंदित होते हैं वो इस तरह के काम करते हैं क्योंकि परमेश्वर के लिए ना अपने पड़ोसियों के लिए उनके पास प्रेम होता है।
Those who read they don't have love for God or for children should have sorrow and mourn when they see someone.
परमेश्वर की संतान के पास ऐसे लोगों के लिए दुख और चिंता होनी चाहिए जब कोई कुकर्म वो देखते हैं।
When you ask me
जब आप मुझसे कहते हैं कि मैं आपको अपने हृदय में रखूं और आपके लिए प्रार्थना करूं, तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं ऐसा करूं, लेकिन अगर पवित्र आत्मा काम ना करे तो वो नहीं होता है।
then I try hard but it doesn't work if the Holy Spirit. Just as I said, you are 100%
जैसे कि मैंने आपको बताया, यदि आप सौ प्रतिशत विश्वास योग्य है, यदि सचमुच परमेश्वर से आप प्रेम करते हैं, भलाई करते हैं, वास्तविकता में अगर आप ईमानदार हैं, तो यदि भी आप मुझसे ना भी कहें तो भी मैं आपको अपने हृदय में रखता हूं और मैं देखता हूं कि वो कितनी महान आशीषें प्राप्त कर रहे हैं।
truly love God, do good and if you are truly honest by heart, even if you don't ask, what a great blessing they are receiving. The unrighteousness in the Lord different from righteousness in general context.
प्रभु में कुकर्म और सामान्य प्रकरण में कुकर्म, इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है।
It is not only to violate the law or damage others, but any sin that is against
यह है न केवल गैर कानूनी तरीके से चलना और दूसरों का नुकसान करना, वरन हर काम, हर वो पाप जो परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है वो कुकर्म है।
when evil in the heart comes forth in such a it is sin, and this is unrighteousness.
जब हृदय की बुराई किसी विशेष रूप में प्रकट होती है तो यह पाप है और यह कुकर्म है।
Many sins, especially of 1 Corinthians chapter 6, 10 says, Or do you not know that the unrighteous, I mean, unrighteous will not inherit the kingdom of God?
बहुत से पापों में विशेष तौर पर वो जो शरीर के काम है। पहला कुरिन्थियों छह अध्याय नौ और दस पद कहता है, क्या तुम नहीं जानते कि अन्यायी लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होगे? क्या तुम नहीं जानते कि अन्यायी लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होगे?
It says, who do will not go and not
यहां पर लिखा है, वे जो अन्यायी है वो स्वर्ग नहीं जाएंगे, वो परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होगे।
same in the old
पुराने और नए नियम ये दोनों एक समान हैं, लेकिन आजकल की कलीसिया इन चीजों को नहीं सिखाती।
churches of today don't
बजाय इसके वो दोष लगाती हैं, दूसरों की निंदा करती हैं, हर वक्त वो बुराई करती हैं।
they rather judge and and they do evil.
हालांकि सबके सब ऐसा नहीं करते, लेकिन ऐसे बहुत हैं।
There are many.
उन्हें अपने लोगों को सिखाना चाहिए इन बातों को, ताकि वे नर्क ना जाएं।
This so that not go to hell.
जैसे कि आपको पता होगा, मैं बहुत सी जागृति सभाएँ करता था 1980 के दशक में।
You may know, in Korea
बहुत सी कलीसियाओं ने मुझे आमंत्रित करने की कोशिश की, परंतु समय की कमी की वजह से मैं कुछ ही जागृति सभाओं की अगुवाई कर पाया।
but because of I led a few revival meetings. I preached about
मैंने मांस और प्रभु के लहू के बारे में प्रचार किया
then
और फिर उन कलीसियाओं के पास्टर्स मेरे पास आए और कहने लगे कि आज जैसा प्रचार आपने यहाँ किया है, जब आपने अपनी कलीसिया में किया था, क्या आपके सदस्य छोड़कर नहीं गए?
and asked me whether the members my church the way that I they said their members
उन्होंने कहा कि उनके चर्च के सदस्य चर्च को छोड़कर चले जाएँगे अगर वो ऐसा प्रचार करेंगे, अगर वो ऐसा प्रचार करेंगे।
like that. They said their members will if they preach not to commit sin, adultery, and then should I not teach them?
उन्होंने कहा कि उनके चर्च के सदस्यों को मुश्किलें होगी अगर वो ऐसा प्रचार करेंगे कि आप पाप ना करो, व्यभिचार ना करो। तो क्या मुझे उन्हें नहीं सिखाना चाहिए कि वो नरक चले जाएं? मुझे सिखाना होगा।
Even if they all leave the church, I have
चाहे वो सब चर्च छोड़ के चले भी जाएं तो भी मुझे वैसा सिखाना होगा।
servants of God to lead them to heaven.
परमेश्वर का दास वो इसीलिए है कि उनकी अगुवाई स्वर्ग की ओर करें।
How can I not knowing that they will
तो फिर मैं उन्हें कैसे ना सिखाऊं, यदि भी मैं ये भी जानता हूं कि वो अन्यथा नर्क चले जाएंगे।
Do you not know righteous inherit the kingdom of God?
क्या तुम नहीं जानते कि अन्यायी लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होगे?
Do not be
धोखा ना खाओ, ना वैश्यगामी, ना मूर्ति पूजक, ना परस्त्रीगामी, ना लूचे, ना पुरुषगामी,
fornicator, idolater, nor nor effeminate,
ना चोर, ना लोभी, ना पियक्कड़, ना गाली देने वाले, ना अंधेर करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस होंगे।
nor nor swindlers will inherit the kingdom of God. God says unrighteous
परमेश्वर कहता है, वो कुकर्मी जो ऐसे काम करते हैं वो परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होंगे। वो कहता है कि वे स्वर्ग नहीं जाएंगे।
He says will not explain these things one by one with detail.
मैंने पहले ही एक एक करके विस्तारपूर्वक ये बातें आपको बता दी है। बाइबल हमसे कहते हैं कि यदि हम परमेश्वर के वचन का उल्लंघन करें और कुकर्म करें तो फिर उद्धार पाना तक मुश्किल होगा।
If we difficult if we see brothers and sisters in faith,
इसीलिए अगर हम विश्वासी भाई बहनों को देखते हैं जो कुकर्म कर रहे हैं संसार के अविश्वासियों के समान, तो फिर हमें क्या करना चाहिए?
just like of supposed to, of course, we have to mourn
बेशक हमें उनके लिए शोक करना है, प्रार्थना करनी है और उनकी मदद करनी है कि वे वचन के अनुसार जिएं।
and help them live
लेकिन कुछ लोग ऐसे लोगों से ईर्ष्या रखते हैं और सोचते हैं कि मैं एक आरामदायक जीवन जीना चाहता हूं, उन्हीं के समान सुविधाजनक मसीह जीवन जीना चाहता हूं।
envy those people want to live.
कभी-कभार मैं ऐसा महसूस करता हूं कि मैं केवल आसान चीज़ें आपको सिखाऊं।
Teaching only the easiest. I don't I teach the
मेरा कहने का मतलब यह नहीं कि मैं आपको आसान चीज़ें सिखाऊं ताकि आप चर्च ना छोड़ें।
What I mean is that I feel
मेरा कहने का मतलब यह है कि मुझे दुख होता है जब मैं आपको मुश्किल में पड़ता हुआ देखता हूं।
मैं देखता हूँ कि आप संघर्ष करते हैं उन बातों के कारण जो मैं आपको सिखाता हूँ, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि ये उद्धार का मार्ग है।
But I can't help salvation.
चाहे आप मुझसे बैर ही क्यों ना रखें, तो भी मैं कुछ नहीं कर सकता। यद्यपि कुछ ऐसे लोग हैं जो मेरी आंखों के सामने से अपने आप को छुपा देते हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता उनके बारे में।
Before my eyes. I can't help it.
आपको यह बताना आसान है कि आप आशीष प्राप्त कीजिए और पवित्र आत्मा प्राप्त कीजिए, और यदि आप विश्वास करते हैं और आपको प्राप्त हो जाता है
Receive blessing, receive the Holy Spirit. And then all you have to do is say,
तो फिर जो आपको करना है सिर्फ आमीन ही कहना होगा, बस इतना ही।
that's it.
यदि मैं आपको ये ना बताऊं कि आप उसे मानिए, उसे रखिए, उसे निकाल फेंकिए और उसके बावजूद भी अगर आप आशीष प्राप्त करें तो फिर आप आमीन और आमीन ही कहेंगे।
If I don't tell you to keep it, throw it away, you can still receive blessing. But what
परंतु यदि आप केवल आमीन ही कहें तो उसका क्या लाभ होगा?
just say amen to Furthermore, participate with them, cannot say you love.
और इससे भी बढ़कर यदि आप उनके साथ शामिल हो तो हम कह नहीं सकते कि आप प्रभु से प्रेम करते हैं।
First Peter chapter 3, verse Therefore Christ also died for once for all.
पहला पतरस तीन अध्याय अठारह पद कहता है, इसीलिए कि मसीह ने भी अर्थात अधर्मियों के लिए धर्मी ने पापों के कारण एक बार दुख उठाया।
For the unjust. You know, the Lord is blameless and sinless.
आप जानते हैं कि प्रभु पाप रहित और दोष रहित है और वो धर्मी है, लेकिन वो अधर्मियों के लिए मरा।
But he died for the unrighteous. Cross for the sins of all mankind.
उसने क्रूस तमाम मनुष्य जाति के पापों के लिए उठाया
So
ताकि हमें परमेश्वर के पास पहुंचाएं। क्यों उसने ऐसा किया?
why did he do so? He did it to break the barriers between God us God.
उसने ऐसा इसीलिए किया कि हमारे और परमेश्वर के बीच में पाप की बाधा टूट जाए, हमें स्वर्ग और परमेश्वर के पास पहुंचाएं।
Propitiation.
वो प्रायश्चित का बलिदान बन गया, हमें बचाने के लिए शत्रु दुष्ट और शैतान के हाथों से और हमारी अगुवाई पिता परमेश्वर के पास पहुंचाने के लिए उसने ऐसा किया।
Save us from the hands of the devil and Satan us to the as written, being righteous, died
जैसे कि लिखा है, धर्मी होकर हमारे लिए वो मरा, हमारे लिए जो अधर्मी थे, ताकि हमें परमेश्वर के पास पहुंचाएं।
who are unrighteous God. I hope you will realize this great never rejoice in
मुझे आशा है कि आप इस महान प्रेम को एहसास करें और कभी भी कुकर्म में आनंदित ना हो।
Dear brothers and sisters, wouldn't it be good
प्यारे भाइयों और बहनों, क्या ये अच्छा नहीं होता अगर आपका कोई ऐसा दोस्त होता जो हमेशा आपकी मदद करें, हमेशा आपके पास रहें?
John 15, verse 14, You are my friend if you do what I command.
यूहन्ना पंद्रह अध्याय चौदह पद कहता है, जो कुछ मैं तुम्हें आज्ञा देता हूं यदि उसे करो तो तुम मेरे मित्र हो।
What I command you, friend.
जो मैं तुम्हें आज्ञा देता हूं यदि तुम उसे करो तो तुम मेरे मित्र हो।
Do you do as you
क्या आप ऐसा करते हो जैसा वो आज्ञा देता है?
then
तो फिर आप उसके मित्र हो। आप प्रभु के दोस्त हो सकते हैं और मेरे भी।
you can be a friend to me.
जो कुछ मैं तुम्हें आज्ञा देता हूँ, यदि तुम उसे करो तो तुम मेरे मित्र हो।
If you do what I command you. As written, if you if you do not rejoice in unrighteousness, but keep the commands of he will be he will help you in whatever you do and make you prosper.
जैसे कि यहाँ पर लिखा है, उसी प्रकार से अगर आप कुकर्म के साथ आनंदित ना हो, वरन प्रभु की आज्ञाएँ माने, तो वह आपका मित्र होगा। वो आपकी मदद करेगा जो कुछ भी आप करें, और आपको वो संपन्न बनाएगा।
Also, he always comfort.
और साथ ही वो हमेशा आपको तसल्ली देगा, आपके हृदय में शांति देगा।
You can become his friend.
आप उसके मित्र बन सकते हैं, अपना हृदय उसके साथ साझा कर सकते हैं, बशर्ते कि जब आप उसके हृदय के सदृश हो।
Share your heart with him only when you your heart. Those who do not rejoice in unrighteousness, but mourn about it, love resembles I pray in the name of the Lord friends do not rejoice
वो जो कुकर्म के साथ आनंदित नहीं होते वरन उस बारे में शोकित होते हैं, तो काफ़ी हद तक आपका हृदय प्रभु के हृदय के सदृश है। मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूं कि आप प्रभु के मित्र बने जो अधर्म में आनंदित ना हो, ताकि आप सब बातों में संपन्न बने और स्वर्ग के राज्य में प्रभु के सिंहासन के समीप जाने पाएं।
be prosperous go nearer in heaven. Dear brothers and sisters, next it says love rejoices with
प्रिय भाई और बहनों, अगला यहाँ पर लिखा है, प्रेम सत्य से आनंदित होता है।
love rejoices.
प्रेम सत्य से आनंदित होता है।
You know this verse, but you should also learn how
आप इस आयत को जानते हैं, लेकिन आपको यह भी सीखना है कि कैसे प्रेम सत्य के साथ आनंदित होता है।
you know how love
यदि आपका हृदय आत्मिक प्रेम से भरा है तो फिर आप अधार्मिकता में कुकर्म में आनंदित नहीं होगे, वरन सत्य से आनंदित होगे।
spiritual love, you will rejoice. What does it mean by
तो फिर सत्य से आनंदित होने का क्या अर्थ है?
It is to rejoice with
पहला, यह है प्रभु के प्रचार से आनंदित होना।
is the good news
प्रभु का प्रचार वो सुसमाचार है कि हम यीशु मसीह के द्वारा बचाए गए हैं और हम स्वर्ग के राज्य में जाते हैं।
through Jesus Christ.
बहुत से लोग सत्य की खोज करते हैं कि हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है, कि एक मूल्यवान जीवन क्या है।
What is the purpose of life? What is to this question?
इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने के लिए वो अलग-अलग विचार और सिद्धांतों की शिक्षा लेते हैं, या फिर धर्मों से वो इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने की कोशिश करते हैं।
They study ideas and they try to get the answers through religion. But in John chapter 14, Jesus said, I am the way
लेकिन यूहन्ना चौदह अध्याय छह पद में यीशु ने कहा, मार्ग और सच्चाई और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता।
and the life. No one comes to the Father but through me. Without no one
हमारे प्रभु के बगैर कोई भी स्वर्ग नहीं जा सकता। जैसे कि लिखा है, सच्चाई केवल यीशु मसीह है।
written, the truth
आपने इस सुसमाचार को सुना, यीशु मसीह को ग्रहण किया और उद्धार प्राप्त किया।
you heard and received
आपने अनंत जीवन प्राप्त किया सत्य के साथ आनंदित होते हुए।
You gain eternal life by rejoicing with
आपके पापों के लिए आपको क्षमा मिली हमारे प्रभु के लहू के द्वारा, और आप नरक से स्वर्ग की ओर चले गए।
You are forgiven of your sins through the blood of our Lord. You are from hell. You now understand and live.
अब आप जीवन का अर्थ समझते हैं और एक मूल्यवान जीवन जीते हैं।
Therefore, it is obvious that we rejoice
इसलिए यह स्पष्ट है कि हम सुसमाचार के साथ आनंदित होते हैं। वे जो सुसमाचार के साथ आनंदित होते हैं तो वे इसे दूसरों को भी साझा करेंगे।
will diligently
इस कलीसिया के सदस्य सुसमाचार को फैलाने, सुसमाचार को बांटने और साझा करने और सुनने में बहुत परिश्रमी हैं।
are very diligent to listen.
बहुत से लोग अपने हाथों में मानवीय न्यूज़पेपर को लेकर लोगों के पास जाते हैं, चाहे वो बूढ़े हो या जवान हो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
Many members go out and hand out Manmin newspaper. It doesn't matter whether they are Many members go out and share the
बहुत से लोग बाहर जाते हैं, सुसमाचार का प्रचार करते हैं।
वो अपने परमेश्वर के दिए हुए कामों को पूरा करेंगे और विश्वास योग्यता से सुसमाचार को फैलाने के लिए कार्य करेंगे।
They will fulfill their God-given faithfully.
और साथ ही जब आत्माओं को सुसमाचार प्रचार सुनने को मिलता है और प्रभु को ग्रहण करने के द्वारा जब वो उद्धार पाते हैं तो वे आनंदित होते हैं।
Also, they rejoice they rejoice when gospel salvation by they rejoice enlarged.
जब परमेश्वर के राज्य का विस्तार होता है तो वे आनंदित होते हैं।
Members of this church also rejoice newcomers register.
इस कलिसिया के चर्च के सदस्य, आप तब भी आनंदित होते हैं जब बहुत से नए सदस्य कलिसिया में पंजीकरण करते हैं।
You rejoice so much when the church is growing up and more branches.
जब कलिसिया की उन्नति हो रही है, अधिक शाखा कलिसियाएँ हमसे जुड़ रही हैं, तो आप और भी अधिक आनंदित होते हैं।
The First Timothy God desires all men to be saved and come to the knowledge of
पहला तीमुथियुस दो अध्याय चार पद में लिखा है, वह यह चाहता है कि सब मनुष्यों का उद्धार हो और वे सत्य को भली भांति पहचान लें।
Because you know this will of God, you rejoice when saved souls are
क्योंकि आप परमेश्वर की इस इच्छा को जानते हैं, इसीलिए आप आनंदित होते हैं जब बचाई हुई आत्माएँ बढ़ती हैं।
But some people are jealous of others when they evangelize.
परंतु कुछ लोग जलन रखते हैं दूसरों से, जब वो बहुत से लोगों को प्रचार करते हैं और बहुत सा फल उत्पन्न करते हैं।
Some churches are jealous when other churches and giving glory to God.
और कुछ कलिसियाएँ दूसरी कलिसियाओं से जलन रखती हैं जब दूसरी कलिसियाएँ बढ़ती जाती हैं और परमेश्वर को महिमा देती हैं। यहाँ तक कि ऐसी भी कलिसियाएँ हैं जो दूसरी बड़ी-बड़ी कलिसियाओं की आलोचना करते हैं, हालाँकि वो दावा करते हैं कि यीशु मसीह ही उद्धार करता है।
There are criticize other big even though they say they proclaim
ये कितनी नीच बात है। और कुछ ऐसे भी सदस्य हैं जो इस बात का आग्रह करते हैं कि हमें सदस्यों को दूसरी कलिसियाओं में भेजना चाहिए।
that are to share the members
क्या आप किसी और कलिसिया में जाएँगे अगर मैं आपको कहीं और भेजूं?
Would you go You evangelize because you want
आपने आत्माओं को प्रचार किया क्योंकि आप उन्हें स्वर्ग ले जाना चाहते हैं। यदि आपको यह पता चले कि वो अनुग्रह खो बैठेंगे जब वो किसी और कलिसिया में जाएँगे और वो नर्क चले जाएँगे, तो क्या फिर आप उस कलिसिया में उन्हें जाने देंगे?
if you know they will lose grace when they and that they will
क्या ये अच्छा नहीं अगर आपकी कलिसिया में जागृति हो?
Isn't it good if your church there are reasons if a church
अगर चर्च में महान जागृति हो रही हो तो उसका कारण होता है, अवश्य ही वो कारण होते हैं।
there must money.
क्या आप पैसों से सदस्यों को खरीदते हैं?
Do you evangelize by saying, I will give you money?
क्या आप इस तरह से प्रचार करते हैं कि अगर आप मेरी चर्च में आएँगे तो मैं आपको पैसा दूँगा? अवश्य ही कोई ना कोई कारण होगा अगर जागृति होती है। आप सुसमाचार के लिए प्रार्थना करते हैं, बहुत सी आत्माओं को प्रचार करते हैं, फिर आपकी कलिसिया में जागृति आती है, तो फिर कैसे वो कलिसिया पर दोष लगा सकते हैं? वो भी सिर्फ इसीलिए क्योंकि वो विशाल चर्च भवन का निर्माण करते हैं।
Conduct sanctuary. How can construct new church is expanding?
अगर चर्च का विस्तार हो रहा हो तो वो नया भवन क्यों ना बनाए?
Doesn't the church new sanctuary?
जब परमेश्वर आदेश दे तो क्या चर्च नया भवन नहीं बनाएगा? कैसे वो उन कलिसियाओं से ईर्ष्या रख सकते हैं जो सुसमाचार का प्रचार करते हैं और असंख्य आत्माओं को स्वर्ग ले जाते हैं?
How can they those churches and lead How can a
कैसे केवल एक ब्रॉडकास्टिंग कंपनी किसी चर्च की आलोचना कर सकती है?
the broadcasting company also started as a small company, but it grew up and expanded, and then they must have
एक ब्रॉडकास्टिंग कंपनी वो भी एक छोटी सी कंपनी के रूप में शुरू हुई होगी, लेकिन उसकी उन्नति हुई और उसका विस्तार हुआ। फिर उन्होंने एक बड़ा भवन बनाया होगा जिसमें बहुत से कर्मचारी और बहुत सी सेवाएँ उपलब्ध हो।
employees and
अगर ज्यादा मरीज होते हैं तो हॉस्पिटल को बड़ा भवन बनाना पड़ता है कि सारे मरीज उसमें आ सकें।
bigger
जब उनके पास बहुत बहुत मरीज होते हैं तो उन्हें ऐसा करना पड़ता है, और चर्च के ऊपर भी यही लागू होता है।
The same applies. But
लेकिन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी इस बात को नहीं समझती।
how ridiculous.
ये कितनी नीच हरकत है।
So it is.
इसीलिए यह है सत्य के साथ आनंदित ना होना।
This is you have to you have true and whether truly love
आपको अपने आप को जांचना है कि क्या आपके अंदर सच्चा प्रेम है? क्या आप सचमुच सच्चा प्रेम परमेश्वर से करते हैं और आत्माओं से करते हैं?
you do have
यदि आपके हृदय में आत्मिक प्रेम हो तो आप आनंदित होगे जब आपको पता चलता है कि परमेश्वर के राज्य का महानता से विस्तार हो रहा है।
when you see you will
आप साथ मिलकर आनंदित होंगे जब आप ऐसी कलीसिया को देखते हैं जिसे परमेश्वर प्रेम रखता है और वो बढ़ रहा हो।
see a and love and if
अगर चर्च में जागृति हो तो उसका कारण होता है या तो पास्टर का प्रेम बहुत महान है, या फिर पास्टर परमेश्वर की सामर्थ्य प्रकट कर रहा है, या फिर उसके पास परमेश्वर के वचन का अधिकार है, या कुछ भी हो।
love oh, when you see more faith
और साथ ही जब आप किसी को देखते हैं जो आपसे कहीं अधिक विश्वास योग्य है और बहुत से फल उत्पन्न करता हो, तो फिर आप उसके साथ आनंदित होते हैं जैसे मानो वो आपका अपना फल हो।
bears much you reach your own is
यह है सत्य के साथ आनंदित होना, जो कि सुसमाचार के साथ आनंदित होना है।
is to
दूसरा, सत्य के साथ आनंदित होने का मतलब है उन सभी बातों से आनंदित होना जो बातें सत्य से संबंध रखती हैं।
rejoice with to rejoice
यह है उन बातों को देखने, सुनने और करने के द्वारा आनंदित होना जो सत्य से संबंध रखती हैं, जैसे कि प्रेम, भलाई और न्याय।
and just today truth hearing and
लेकिन क्या वे सत्य के साथ आनंदित होते हैं? आनंदित होते हैं जब वो सत्य की बातों को देखते, सुनते और करते हैं, जैसे कि प्रेम, न्याय और भलाई।
I mean today our members
मेरा मतलब है, क्या वो ऐसा करते हैं? हमारे बहुत से सदस्य जब संदेश सुनते हैं तो वो आंसू बहाते हैं।
you rejoice
आप गवाहियों से आनंदित होते हैं, चाहे छोटी ही बात क्यों ना हो, और आप उसे द्रवित होते हैं।
you are you also rejoice because all
आप आनंदित होते हैं परमेश्वर के वचन को सुनने में भी, क्योंकि सारे के सारे परमेश्वर के वचन सत्य है।
it is
इसलिए आप कहते हैं कि यह शहद से भी मीठे हैं।
so you
इसलिए हर वक्त बाइबल को पढ़ने और संदेश सुनने में आप आनंदित होते हैं, और इससे भी बढ़कर परमेश्वर के वचन का अभ्यास करने में आप आनंदित होते हैं।
time example God says stand joyfully obey
उदाहरण के लिए परमेश्वर का वचन कहता है, सेवा करो, समझो और क्षमा करो, और आप आनंद से वचन का पालन करते हैं।
you dislike envious or condemning others so much.
बैर, ईर्ष्या, जलन, दूसरों पर दोष लगाना, न्याय करना, इन बातों को आप बहुत अधिक नापसंद करते हैं।
Those who rejoice
इसलिए वे जो सत्य से आनंदित होते हैं वे आनंदित होंगे जब दूसरे लोग संपन्न बनेंगे।
when other people they
वे जलन नहीं रखेंगे।
It is
बुरी चीज़ों के बारे में सोचना अभी उनके लिए कल्पना से बाहर है, जैसे कि उसके साथ कुछ ना कुछ गलत होना चाहिए या फिर दूसरों की नाखुशी के साथ आनंदित होना।
such as something should go or to rejoice.
वरन जब वो कुछ कुकर्म देखते हैं तो उन्हें शोक होता है उस वजह से।
When they see something happen, they mourn. Also, those who rejoice with the heart to the
और साथ ही वे जो सत्य से आनंदित होते हैं, वे उस हृदय से प्रेम रखते हैं जो हृदय भलाई का है, जैसा कि ना बदलने वाला हृदय, सत्य का हृदय, ईमानदारी का हृदय।
and truthfulness. Rejoice with good works, good deeds.
वे अच्छी बातों से, अच्छे कामों से आनंदित होते हैं।
Third John chapter 1 verse 4.
तीसरा यूहन्ना एक अध्याय चार पद में लिखा है,
I have no greater joy than this, to hear of my children walking.
मुझे इससे बढ़कर और कोई आनंद नहीं कि मैं सुनूं कि मेरे लड़के वाले सत्य पर चलते हैं।
So do I.
और मैं भी ऐसा ही करता हूं, परमेश्वर और प्रभु भी ऐसा ही करते हैं।
And so does God. And God is pleased his children walk.
परमेश्वर सत्य में चलते हुए अपनी संतान को देखकर प्रसन्न होते हैं।
How pleased I am you walking.
मुझे कितनी खुशी होती है जब मैं आपको देखता हूं कि आप सत्य पर चलते हैं। ये प्रेरित यूहन्ना का अंगीकार है, जिसे प्रेम का प्रेरित कहा गया।
This is John, who was called God the Father also rejoiced so much his children
पिता परमेश्वर भी बहुत अधिक आनंदित होते हैं जब उसके बच्चे सत्य पर चलते हैं।
to the extent that love fills his heart, you can also resemble the heart of God.
जिस सीमा तक आत्मिक प्रेम आपके हृदय में भरता है, तो आप पिता परमेश्वर के हृदय के सदृश भी बन सकते हैं।
You will rejoice so much the things
आप बहुत अधिक आनंदित होगे जब आप सत्य की बातों को देखोगे। इस कलीसिया के सदस्य महानता से बदल गए हैं।
members of this church have been changed greatly.
वे सत्य से आनंदित होते हैं, आत्मा में आनंदित होते हैं और भलाई से आनंदित होते हैं।
Truth.
वो परिश्रम से भलाई और आत्मा में आने की कोशिश कर रहे हैं।
They try hard to come into I am so pleased with, you know, when they send
मैं उनसे बहुत प्रसन्न हूँ। जब वो मुझे अपनी गवाहियाँ भेजते हैं, वे कहते हैं कि हाँ मुश्किल था, कठिन था आत्मा और सच्चाई में आने के लिए, लेकिन वो कहते हैं कि अब वो बहुत मुश्किल नहीं है।
they say it was difficult and hard to come to, but they say it doesn't too much.
वो कहते हैं कि उनके पास विश्वास है कि वो कर सकते हैं।
They say they are they have they
इसका मतलब यह है कि उन्होंने मन फिरा दिया है।
they just turn the corner. Once they turn the corner, it's not difficult.
अगर मन फिरा दिया हो तो यह मुश्किल नहीं है। क्यों?
That's because they can
क्योंकि उन्होंने पाप के बहुत से बोझ को निकाल दिया है।
desire of their heart and the strength of their spirit is stronger
पवित्र आत्मा की इच्छा जो उनके हृदय में है वो ताकतवर है और उनकी आत्मा की ताकत सत्य को जीतने की और भी महान है, क्योंकि आत्मा की इच्छा शरीर की इच्छा से कहीं ज्यादा ताकतवर है, इसलिए उन्हें यह आसान लगता है।
since the desire of is much stronger than
अब उनके पास विश्वास है कि वह आत्मा में बदल सकते हैं।
they now have faith everyone, every one of you will make
आप में से हर कोई मुड़ गए हैं, अवश्य ही आपको मुड़ जाना है। एक बार यदि आप कोने से मुड़ जाएं तो आप आत्मा में और भी आसानी से आ जाएंगे।
once you turn the come into spirit you must turn the corner.
आपको अवश्य ही कोना बनाना चाहिए, मुड़ जाना चाहिए, तो आप तेजी से आत्मा में आ जाएंगे, आसानी से आत्मा में आ जाएंगे।
If you rejoice with truth only, you will also
यदि आप सत्य से, केवल सत्य से आनंदित होते हैं तो आप वचन का भी और सत्य का भी अभ्यास करेंगे।
have you been able to change?
क्या आप अपना हृदय जांच पाए हैं?
But after listening to the message, is there anybody disheartened?
इस संदेश को सुनने के बाद क्या कोई ऐसा है जो निराश है, यह सोचते हुए कि आप वास्तविकता में सत्य के साथ पूरी तरह से आनंदित नहीं होते?
You don't really rejoice with truth only?
आप अपने आप को जांच सकते हैं, लेकिन आपको निराश नहीं होना है, हताश नहीं होना है।
You can check yourself, but you don't have to. If you try your best, God of love, even that as rejoicing.
यदि आप अपना बेहतर करें तो प्रेमी परमेश्वर उस प्रयास को भी सत्य के साथ आनंदित होने के रूप में ग्रहण करेगा।
So thirdly, to rejoice with truth, word of God and try to practice.
इसलिए तीसरा, सत्य के साथ आनंदित होना है परमेश्वर के वचन पर विश्वास करना और उसका अभ्यास करने की कोशिश करना। वे जो सत्य के साथ आनंदित होते हैं परिश्रम पूर्वक वचन के अनुसार जीने की कोशिश करते हैं, वो प्रयास करते हैं।
Those who rejoice try hard to live by
अगर वो प्रयास ना करें और कहें कि वे सत्य से आनंदित होते हैं तो वे झूठ बोलते हैं।
they, but they say they rejoice, they are lying.
शुरुआत से ही कोई व्यक्ति सत्य से आनंदित हो, ऐसे व्यक्ति को ढूंढना बहुत मुश्किल होता है।
It's a rare thing to find a person who rejoices As long as we flesh in us, we may think rejoice with
जब तक हम में शरीर है, हम बुरी चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं या फिर कुकर्म से आनंदित हो सकते हैं।
only when we change little by little and cast off all the untruthful can we rejoice with truth completely.
केवल तब जब हम थोड़ा थोड़ा करके बदलते हैं, तमाम असत्य की हृदय को निकाल फेंकते हैं, तभी हम पूरी तरह से सत्य से आनंदित हो सकते हैं।
Some of you send me a letter saying that your thoughts you don't want to have keep coming up in your mind.
आप में से कुछ लोग मुझे पत्र भेजते हैं यह कहते हुए कि जो विचार आप नहीं चाहते हैं सोचना वो लगातार आपके मन में आते हैं।
They say not come up,
वो कहते हैं कि अगर वो उन्हें दबाते हैं कि वो विचार उनके पास ना आए तो वे और भी अधिक आते हैं।
every one of you
लेकिन यह एक ऐसा स्तर है जिसे आप सबको पार करना है। पहले और दूसरे विश्वास के स्तर में आप यही अनुभव करते हैं।
experience first and second you experience you should know second level beginning to the third.
अगर आप यह अनुभव करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आप पहले और दूसरे विश्वास के स्तर पर है या विश्वास के तीसरे स्तर की शुरुआत में है।
Everyone should pass through this stage.
आप में से प्रत्येक को इस अवस्था को पार करना है। अगर आप असत्य और बुराई को निकाल फेंकें तो फिर शरीर के विचार और अधिक नहीं आएंगे,
Once you cast off untruth and evil, then won't come up anymore.
केवल भलाई सत्य के विचार ही आएंगे।
Only the thoughts of truth will come up. There is a level where even if you try to think of the thoughts of truth, they will not come up.
एक ऐसा भी स्तर है जहां पर आप असत्य के विचारों के बारे में सोचने की कोशिश करें तो भी वे विचार नहीं आएंगे। मैंने एक बार आपको ये बताया था, क्या आपको याद है?
I once told it to you. Remember?
आप कितने खुश होगे अगर आप उस स्तर पर आएंगे।
How happy will you be when you are in this
आनंद और खुशी आपके हृदय में हर वक्त बनी रहेगी।
Joy and will be in your heart all the time. You make peace in your heart.
आपके हृदय में शांति बनी रहेगी। आप परमेश्वर के साथ मेल में रहेंगे, सभी के साथ मेल मिलाप में रहेंगे, सत्य में आप मेल मिलाप में बने रहेंगे।
You make peace with God. Everyone. You also make peace you are You don't judge.
इसलिए आपके अंदर मेल और शांति होगी। आप दोष नहीं लगाते, आप बकवाद नहीं करते, ईर्ष्या नहीं रखते, आपके पास किसी भी प्रकार के असत्य के विचार नहीं होते।
You don't gossip. You don't envy. And you don't have any thought of untruth about
अगर आप कोशिश भी करें तो भी नहीं आते।
it. Even if you try, it doesn't work.
ये वो समय होता है जब आप आत्मा के नजदीक आते हैं।
It is the time when you come close to spirit.
एक बार अगर आप आत्मा में आ जाएं तो शरीर के विचार आप में बिल्कुल नहीं आते।
Once you come into spirit, the thought of the flesh you at all.
अगर असत्य के विचार लगातार आ रहे हैं, अगर आप उन्हें दबाने की कोशिश भी करें तो फिर आप शायद मुझे नहीं समझ पाएंगे।
The thoughts of the untruth keep coming up, even if you try to suppress them, then you may not understand me.
क्या एक प्राथमिक कक्षा का विद्यार्थी हाई स्कूल के विद्यार्थी के गणित को समझ सकता है?
Can an elementary student understand high school students? So until then, you have to try hard.
इसलिए तब तक आपको परिश्रम पूर्वक कार्य करना है।
उदाहरण के लिए, इस भवन में आप में से सबके सब ऐसा महसूस नहीं करते कि आ, मैं तो आराधना सभा में बहुत खुश हूँ।
In this sanctuary, not all so happy.
वो जो नहीं विश्वासी हैं या फिर वो जिनका कमज़ोर विश्वास है, आप थकावट महसूस कर सकते हैं या फिर आपका हृदय कहीं और भटक रहा हो सकता है।
In case of you may feel tired else.
लेकिन चर्च में आना, आराधना सभा में शामिल होने का जो कार्य है, वो एक प्रयास है परमेश्वर के वचन का पालन करने की कोशिश करने का।
Is the it is to
यह है सत्य में आनंदित होना। क्यों हम इस तरह से प्रयास करते हैं?
why do
क्योंकि ये उद्धार पाने का मार्ग है, स्वर्ग जाने का मार्ग है।
to receive
क्योंकि हमने वचन सुना है सत्य का और हम वचन पर विश्वास करते हैं और हम यह भी विश्वास करते हैं कि न्याय होगा और नरक और स्वर्ग भी है।
there is judgment. Also there is
हम मानवन के सदस्य, हम ना केवल स्वर्ग पर विश्वास करते हैं, बल्कि आप यह भी जानते हैं कि स्वर्ग में अलग अलग निवास स्थान हैं।
we Manmin members but there are different I mean different each dwelling place in heaven. And also New Jerusalem is the best.
और साथ ही नया यरूशलेम सबसे बेहतर निवास स्थान है।
You also know given to each one is different.
और आप यह भी जानते हैं कि प्रत्येक को जो प्रतिफल दिए जाएँगे वो अलग अलग है।
Diligently
इसलिए आप और भी परिश्रम करते हैं कि आप पवित्र बने और परमेश्वर के सारे घराने में विश्वास योग्यता से कार्य करें।
and work all Though you may not rejoice in the truth, you try your best work measure.
यद्यपि आप सौ प्रतिशत अभी सत्य से आनंदित नहीं हो पाते, लेकिन यदि आप अपने विश्वास के परिमाण में बेहतर करें तो यह है सत्य से आनंदित होना।
God promised us 2 verse 10.
परमेश्वर ने हमसे वादा किया है प्रकाशित वाक्य दो अध्याय दस पद के दूसरे हिस्से में, प्राण देने तक विश्वासी रहे तो मैं तुझे जीवन का मुकुट दूंगा।
The later part, be till death. I will give you
क्या आपको लगता नहीं कि अगर आप प्राण देने तक विश्वास योग्य रहेंगे तो आप पवित्रीकरण नहीं साध सकते?
Don't you think you can reach sanctification if you are faithful till death? If you struggle against sin till death, it is spiritual faithfulness.
अगर आप पाप के विरुद्ध लहू बहाने के बिंदु तक संघर्ष करेंगे तो यह आत्मिक विश्वास योग्यता है।
If you evangelize and make for souls,
यदि आप प्रचार करते हैं और उन आत्माओं के घर जाते हैं, यह शारीरिक विश्वास योग्यता है। पापों को दूर करना सभी घराने में विश्वास योग्य रहना है तो फिर आपको जीवन का मुकुट दिया जाएगा।
faithfulness in all the houses, you will be given the It's not necessary to be faithful, but those who rejoice in truth
हालांकि आवश्यक तौर पर यह आसान नहीं होता है प्राण देने तक विश्वासी रहना, लेकिन वो जो सत्य से आनंदित होते हैं बिना बदलाव के, वो यहाँ तक कि अपने जीवन को बलिदान करने के द्वारा भी विश्वास योग्य रह पाएंगे।
faithful to be even to sacrifice that they believe the word of God and practice it, spiritual faith and hope will be added.
वो इसीलिए क्योंकि जिस सीमा तक वो परिश्रम पूर्वक परमेश्वर के वचन पर विश्वास करते हैं और पालन करते हैं, तो आत्मिक विश्वास और आशा उन्हें दी जाएगी।
Heavenly kingdom, they will be in the kingdom of heaven.
वे स्वर्ग की आशा से भरे रहेंगे क्योंकि वो विश्वास करते हैं कि वो बचाए जाएंगे और स्वर्ग के अनंत राज्य में प्रवेश करेंगे, क्योंकि वे विश्वास करते हैं कि स्वर्ग में वो बेहतर निवास स्थानों को प्राप्त करेंगे।
Because they believe there are better dwelling places. They circumcise their hearts take
इसलिए वो अपने हृदय का खतना करते हैं और विश्वास योग्यता से कार्य करने के द्वारा बलपूर्वक उन्हें छीनते हैं।
brothers and sisters in Christ.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, ये स्पष्ट है हमारे लिए कि हम केवल सत्य में आनंदित रहें।
It is so obvious for us to rejoice
केवल सत्य ही हमें अनंत जीवन देता है और हमें पूरी तरह से बदल सकता है।
gives us completely. If we gospel,
यदि हम सत्य को सुने, सुसमाचार को और उस पर विश्वास करें, तो हम अनंत जीवन पाएंगे।
we will gain our spirit to die gains new life will live forever.
हमारा आत्मा जो मृत्यु के लिए नियुक्त था पाप के कारण, वो नया जीवन पाता है और साथ ही साथ सदाकाल के लिए जीवित रहता है।
So how precious
इसलिए सत्य कितना बहुमूल्य है। और साथ ही अगर हम परमेश्वर के वचन पर, सत्य पर विश्वास करें, वचन के अनुसार चलें, तो हम एक परमेश्वर की सिद्ध संतान के रूप में बदल जाएंगे।
if we believe the word of God, live by we will to a perfect The truth has the amazing power to renew all things and change
सत्य में अद्भुत सामर्थ्य है मनुष्यों में सब बातों को नया बनाने की और उन्हें सुंदर बनाने की।
If we change into
अगर हम हर दिन सत्य में बदलते जाएं तो हम बहुत खुश होंगे, क्योंकि हम स्वर्ग की आशा से भरे रहेंगे और आत्मिक प्रेम से, इसलिए आनंद से हमारे मुख चमकेंगे।
be so happy because we are filled with and spiritual love, our faith
और साथ ही जिस सीमा तक हम सत्य से बदल जाएंगे, हम खुश रहेंगे, क्योंकि परमेश्वर हमसे प्रेम रखेगा और आशीष देगा, और बहुत से लोग भी हमसे प्रेम रखेंगे।
to the extent we are changing, happy because we are and also
और आखिरकार हम नए यरूशलेम जाएंगे और सदाकाल के लिए शांति में रहेंगे।
after all, Jerusalem, we are going to peace.
मुझे आशा है कि आप इस सत्य के साथ हमेशा आनंदित रहेंगे, और साथ ही साथ मुझे आशा है कि आपके पास सत्य के लिए भूख और प्यास होगी।
I hope you will rejoice with me. Furthermore, I hope you will have hunger and thirst for the truth. If you hunger and thirst, you will earnestly
यदि आप भूखे होते हैं, प्यासे होते हैं, तो फिर आप परिश्रम पूर्वक खाना ढूंढते हैं और उसे खाते हैं।
when you long for the truth, for it,
जब आप सत्य की लालसा रखेंगे तो आपको इस तरह से लालसा रखनी है ताकि आप तेजी से सत्य के व्यक्ति में बदल जाएं।
and quickly change You have to live life always eating and drinking the truth.
आपको हमेशा ऐसा जीवन जीना है जब आप हर वक्त सत्य को खाते और पीते हैं।
What is to eat and
सत्य को खाना और पीना क्या है? वो है परमेश्वर का वचन जो सत्य है उसे अपने हृदय में रखना और उसका अभ्यास करना।
it is God's truth in your heart and practice.
मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप केवल सत्य को देखेंगे, सुनेंगे और अभ्यास करेंगे हर वक्त, और जीवन का मुकुट पाएंगे जो आपके लिए तैयार है।
In the name of the Lord, you will hear the crown prepared for you.
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, यदि आप किसी के सामने खड़े होते हैं जिसे आप बहुत प्रेम करते हैं, तो अपने खुशनुमा चेहरे को छुपाना मुश्किल होता है।
Dear brothers and sisters, if you stand before somebody you truly to hide your
परमेश्वर से जब हम प्रेम करते हैं तब भी ऐसा ही होता है।
when we love Right now, we are not able to stand before God face to face.
हालांकि इस वक्त परमेश्वर के आमने सामने खड़े रहने के हम योग्य नहीं हैं, लेकिन अगर हम सचमुच परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो यह बाहरी रूप में प्रकट होगा।
But if we truly love God, it will.
उसका मतलब यह है कि अगर हम सत्य को देखेंगे या सुनेंगे थोड़ा सा भी, तो हम खुश होंगे।
That is, if we see and hear something about the truth, we will be happy.
हम भलाई के छोटे से काम से भी द्रवित होंगे और आंसू बहाएंगे।
We will be
वे आंसू जो भलाई से संबंध रखते हैं, जैसे कि धन्यवाद के आंसू, दूसरी आत्माओं के लिए शोक के आंसू, वो बाद में आप में से प्रत्येक के स्वर्ग के घरों को सजाने के लिए सुंदर मणिरत्न बनेगी।
goodness and the tears goodness, tears of thanks, and tears of mourning for other souls will become beautiful jewels later to decorate each house in heaven.
मुझे आशा है कि सत्य में आनंद करते हुए जो आंसू आप बहाएंगे वो सुंदर मणिरत्न बने जो स्वर्ग में आपके घरों को सजा सकें।
I hope tears that you should rejoice become beautiful decorate your house in heaven. You have the best decorating your house name of our Lord.
नई यरूशलेम में आपके घरों को सजाने के लिए आपके पास सुंदर मणिरत्न हो। हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ।